हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। बालों को नेचुरल ब्लैक करने के लिए आज हम आपके साथ रामबाण संजीवनी उपाय शेयर करेंगे, जिसको अगर आप रेगुलर इस्तेमाल कर लेते हैं तो आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। सफ़ेद बाल आपकी रूट से काला होना स्टार्ट हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, और शेयर कीजिए जितना भी हो सके। तो आंवला हमारे बालों के लिए इतना लाभदायक है कि आयुर्वेद में तो इसे बालों का डॉक्टर भी कहा गया है। नेचर का एक ऐसा वरदान है जिसका हमें भरपूर फ़ायदा लेना चाहिए। तो फ्रेश आंवला लीजिए, उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काटिए और उसे मिक्सी जार में ऐड कीजिए। अभी आप लीजिए पटैटो, आलू। आलू में भी बहुत अच्छी प्रॉपर्टीज़ हैं दोस्तों, जो हमारे बालों को नेचुरल ब्लैक करने में, लंबे घने मजबूत करने में बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है। तो आलू को आप पील ऑफ कर लें, छिलका उतार लें और छिलका उतारने के बाद आप इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर मिक्सी जार में ऐड कीजिए। और इसके बाद आप लीजिए अदरक। अदरक हमारे बालों के लिए बेहद लाभदायक है। बालों का टूटना झड़ना रोककर बालों की रीग्रोथिंग को प्रमोट करने में, बूस्ट करने में ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। तो इसका भी हमें भरपूर फ़ायदा ले, लेना चाहिए। तो अदरक को आप पील ऑफ कर लें, छिलका उतार लें। छिलका उतारने के बाद आप छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर मिक्सी जार में ऐड कीजिए। तीनों चीज़ों को आप मिक्सी जार में ऐड करने के बाद खूब अच्छे से पीस लीजिए, महीन सा आप पेस्ट बना लीजिए। पेस्ट बनाने के बाद आप एक सूती कॉटन कपड़ा कपड़ा लीजिए और कपड़े की हेल्प से निचोड़ कर आप इसका रस निकाल लीजिए। आप चाहे तो छलनी की हेल्प से भी निकाल सकते हैं, लेकिन छलनी की हेल्प से इतने अच्छे से इसका रस नहीं निकलेगा, आधा निकल जाएगा, आधा इसके बीच में ही रह जाएगा। तो आप कपड़े की हेल्प से ही इसका रस निकालिए। ये रस दोस्तों बालों की हर प्रॉब्लम को छूमंतर करने वाली औषधि का काम करेगा। इस रस को आप बालों की जड़ों पर खूब अच्छे से लगाइए, बालों की जड़ों से लेकर बालों की पूरी टिप तक, और कम से कम दो से लेकर चार घंटे तक ज़रूर लगा कर रखिए। उसके बाद सादे पानी से, सिंपल वाटर से ही आप अपने बालों को धोएंगे। अगले दिन आप साबुन शैम्पू का इस्तेमाल कर सकते हैं। हफ्ते में दो बार कुछ महीने लगातार आप इसका इस्तेमाल करते रहिए, आपको बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे।